StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, पिछले दो तीन दिनों से I am sure कि Ranveer Singh के बारे में आप सुन रहे होंगे। उनके द्वारा किसी प्रकार की फोटोग्राफी कराई गई है, मैगजीन के लिए फोटोशूट किया गया था जिसके अंदर वो न्यूड फोटोशूट करा रहे थे और इसी को लेकर पूरा कंट्रोवर्सी हो गया है। और यहां पर बात आ रही है कि क्या उन्होंने किसी प्रकार का वॉयलेशन किया है, क्योंकि यहां पर अगर आप देखोगे तो उनके खिलाफ मुंबई के अंदर एफआईआर भी दर्ज करा दिया गया है। तो यहां पर हमारे देश के अंदर जो कानून है, जो आईपीसी है, उसके अंदर ऑब्सेनिटी को लेकर क्या है, ऑब्सेनिटी होती क्या है एग्जैक्टली, इस तरह के पहले क्या कोई केस रहा है देश के अंदर, तो वो सब कुछ मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखना है आपको, फर्स्ट ऑफ अगस्त से जो UPSC का Batch है, Prelims और मेंस की पूरी तैयारी आपको कराई जाएगी। इसके लिए आपको हमारे ऐप और वेबसाइट पर जाना है, वहां पर इस कोर्स को ज्वाइन करना है और उसके अंदर मैं आपको बता दूं Live Classes दी जाएंगी हर रोज शाम छह बजे Live Classes होगा, 900 plus hours of live teaching. Prelims के लिए स्पेसिफिकली एमसीक्यू हो गया, डेली Current Affairs, Prelims का Test Series, सब कुछ कराया जाएगा। आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कराया जाएगा आपके मेंस के लिए और पूरे जर्नी के दौरान आपको एक मेंटर दिया जाएगा, वन टू वन मेंटरशिप होगा ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, कुछ भी हो तो आप यहां पर मदद ले सकते हैं। और सब कुछ दोस्तों सिर्फ और सिर्फ नाइनटीन थाउजेंड रुपीज में आपको दिया जा रहा है। अगर आप कोड इस्तेमाल करते हैं अंकित लाइव तो जल्दी से अपनी सीट को बुक करिए क्योंकि यहां पर लिमिटेड सीट्स होती हैं। इसके अलावा अगर आप ऑप्शनल चूज करना चाहते हैं, पीएसआईआर हो गया, पॉलिटिकल साइंस और या फिर ज्योग्राफी, तो उसके भी मौजूद है यहां पर आपके पास ऑप्शन। और सिर्फ ट्वेल्व थाउजेंड, जी हाँ सिर्फ ट्वेल्व थाउजेंड में आपको ये पूरा कोर्स मिल जाएगा। Use the code again Ankit live तो आप इसको अवेल कर पाएंगे। साथ ही साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है। देखिए, मुंबई पुलिस के द्वारा एक एफआईआर दर्ज किया गया है Ranveer Singh के खिलाफ, क्योंकि यहां पर एक कंप्लेन किया गया था एनजीओ के एक ओनर हैं उनके द्वारा। और ये आप देख सकते हो, बताया ये जा रहा है कि जो फोटोग्राफ्स हैं वो बेसिकली शेयर किया गया है पूरे देश के अंदर और ये न्यूड फोटोशूट कराया गया था एक पेपर मैगजीन के लिए। इसी की वजह से यहां पर ये सारे जो एफआईआर हैं वो कराए जा रहे हैं। और इसके अलावा यहां पर क्वेश्चन यही है कि कौन से कानून का उल्लंघन बेसिकली उन्होंने किया है। सबसे पहले मैं यहां पर कंप्लेनेंट के बारे में बता देता हूं। बेसिकली क्या है कि दो इंडिविजुअल, एक लॉयर हैं और एक पर्सन है जो कि एनजीओ रन करते हैं। अब एनजीओ अगर आप देखोगे तो यहां पर इसका नाम बताया जा रहा है श्याम मंगरम फाउंडेशन, और इनके द्वारा जो विडोज हैं, चिल्ड्रन हैं, फार्मर्स के, उनके सुसाइड वगैरह को लेकर पूरा जो काम है वो एनजीओ करता है। और इस एनजीओ को बेसिकली चलाया जाता है बाय ललित टेकचंदानी और इनकी उम्र 50 साल की है। तो ये लोग इंडिविजुअली जो है मुंबई पुलिस के पास गए और वहां पर उनसे ये बोला कि आप हमारे एफआईआर को जो है दर्ज करिए रणवीर सिंह के खिलाफ। अब क्वेश्चन ये है कि उन्होंने क्या कंप्लेन दर्ज किया। देखो ये जो टेकचंदानी है, मैंने आपको बताया, वो जब पुलिस के पास गए तो उन्होंने ये बताया पुलिस को कि ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जुलाई को उनके एक दोस्त ने रणवीर सिंह का इमेज भेजा। ठीक है, वो पुलिस को ये सारी चीजें बता रहे हैं कि उनके फ्रेंड ने एक रणवीर सिंह का इमेज भेजा और वो, वो में इमेज था जो है जो कि रणवीर सिंह इंस्टाग्राम और ट्विटर पर लगातार शेयर कर रहे थे। और उस इमेज के अंदर उन्होंने किसी प्रकार का कपड़ा नहीं पहना था पिक्चर्स के अंदर। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि जब मैंने उस पिक्चर को जूम करके देखा तो यहाँ पर उनका जो प्राइवेट पार्ट है वो भी विजिबल था, वो दिख रहा था। और ये जो पूरा फोटो है वो वायरल हो गया था। और उनका कहना है कि भारत एक लैंड ऑफ कल्चर है और इस तरह का जो फोटोज हैं बेसिकली चिल्ड्रन को काफ़ी अफेक्ट कर सकता है, क्योंकि जो बच्चे हैं वो मूवी एक्टर्स को फॉलो करते हैं, मूवी एक्टर्स को फॉलो करते हैं। तो इस तरह की चीज़ें अगर यहाँ पर की जाएंगी एक्टर्स के द्वारा तो ये भारत का जो कल्चर है उसके खिलाफ जाता है, ऐसा वो कंप्लेन के अंदर कह रहे थे। साथ ही साथ उनका यह भी कहना था कि जब मैंने इसके बारे में इंक्वायर करने की कोशिश की तो यहाँ पर पता चला कि रणवीर सिंह ने ये जो ये जो फोटो शूट है वो एक पेपर मैगजीन के लिए कराया है और जिसके लिए उनको बहुत सारा पैसा दिया जाएगा। तो बेसिकली वो ये कह रहे थे जो आजकल के यंगस्टर्स हैं वो इस तरह की चीज़ों से इन्फ्लुएंस हो जाएंगे और इसकी वजह से क्या होगा कि इसी प्रकार के चीज़ों में वो भी जाने लगेंगे, पैसे कमाने के लिए वो भी न्यूड फोटोशूट जो है वो इस तरह की चीज़ें कराने लगेंगे, क्योंकि उनको दिखेगा कि उनका जो एक्टर है वो भी इस तरह की चीज़ें कर रहा है। तो ये जो कंप्लेन किया गया उनके द्वारा, उसी को देखते हुए जो चेंबूर पुलिस है मुंबई के अंदर, उन्होंने रणवीर सिंह के खिलाफ एफआईआर दर्ज करा लिया। तो ये तो चलो हम समझ गए, लेकिन अब क्वेश्चन ये है कि ये ऑब्सीन होता क्या है, what is obscenity, what is obscene act. देखो नॉर्मल अगर आप डिक्शनरी की डेफिनेशन देखोगे, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी, ऑब्सीन का सिंपल अर्थ ये होता है कि एक मोरालिटी और डिसेंसी के स्टैंडर्ड पर अगर हम देखें समाज के अंदर, तो अगर कुछ ऐसी चीजें हो रही हैं, दिखाई जा रही हैं जो कि ऑफेंसिव है, मतलब जो नॉर्मल स्टैंडर्ड होता है समाज के अंदर उसके खिलाफ वो जा रहा है वो चीज, तो उसको ऑब्सीन एक्ट बोला जाएगा। ठीक है, न्यूड खड़े हो जाना या फिर जो भी है, लेकिन कानून के हिसाब से अगर आप देखोगे तो इसको डिफाइन करना बहुत मुश्किल है। जैसे कि मान लो कोई पैंट पहना हुआ है लेकिन ऊपर का शर्ट नहीं है, टी शर्ट नहीं पहना है, तो मे भी हो सकता है किसी के लिए वो ऑब्सीन एक्ट हो जाए। तो ये कानून में बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन सेक्शन 294 जो हमारा आईपीसी है, इंडियन पीनल कोड, उसके अंदर अगर आप देखोगे तो ऑब्सीनिटी को बेसिकली बोला गया है कि जब आप किसी को परेशान कर रहे हो, जब आपके एक्ट की वजह से जब कोई, कोई इंसान परेशान हो रहा है तो वो भी एक ऑब्सीन एक्ट हो सकता है, ऐसा सेक्शन 294 कहता है। जैसे कि मैं आपको बताऊं तो सेक्शन 292 के अंदर ऑब्सीन जो बुक्स होती हैं उसको क्रिमिनलाइज किया गया है, ठीक है, कि वो उस तरह की जो, अ, अ, बुक्स होती हैं उसको आप पब्लिश नहीं कर सकते। तो ये बेसिकली ऑब्सीन एक्ट के तहत आता है, लेकिन इसको डिफाइन करना बहुत मुश्किल है। वो अल्टीमेटली क्या है कि कोर्ट ऑफ, मतलब कोर्ट के अंदर मामला जाता है, फिर वहां पर जज ये डिसाइड करते हैं कि क्या वो होगा नहीं होगा। लेकिन वैसे मैं आपको बता दूं कि, अ, 2020 में भी ऐसा एक मामला आया था, मिलिंद सोमन अक्सर न्यूज़ में रहते हैं, आपने देखा होगा, वो बेसिकली न्यूड दौड़ रहे थे, ठीक है, अ, गो, अ, गोवा, और गोवा की पुलिस ने जो है वो उनके ऊपर अगेन एफआईआर दर्ज किया था। ये 2020 की बात है, तो ये भी आपको देखने को मिलेगा। अब क्वेश्चन ये है कि ranveer singh के ऊपर कौन सी धाराएं लगाई गई हैं, कौन से सेक्शंस लगाए गए हैं। ऑब्वियस सी बात है, मैं आईपीसी की बात कर रहा हूं, इंडियन पीनल कोड, जिसके अंदर अलग-अलग सेक्शंस होता है। तो यहां पर 292, 293 और 509, इसके अलावा सेक्शन सेवेंटी, sixty seven A of IT act, ये चारों चीजें मैं आपको एक एक करके बताता हूं। बेसिकली सेक्शन 292 ये कहता है, अगर आप देखोगे सिंपल टर्म में, कि अगर कोई ऐसी पुस्तक है, बुक है, पैम्फलेट है, पेपर है, राइटिंग है, ड्राइंग है, इस तरह का कोई भी ऐसा चीज है जिसको ऑब्सीन माना जा सकता है उन लोगों के द्वारा जो इसको देख रहे हैं या फिर पढ़ रहे हैं, किसी भी प्रकार से आपके माइंड को करप्ट हो सकता है, मतलब कि आप उस चीज को देख रहे हो और आपको वो अच्छा नहीं लग सकता है, तो इस तरह की चीजें सेक्शन 292 के अंदर आती हैं। और इसी की वजह से यहां पर जितना भी सेल है, एग्जीबिशन है इस तरह के बुक्स का, उसको यहां पर रोका हुआ है। और अगर मान लो इसका कोई उल्लंघन करता है तो पहला अगर कन्विक्शन होगा तो उस केस में यहां पर उसको 2 साल की सजा हो सकती है, 2 साल तक की, या फिर दो, दो हजार रुपए का जुर्माना लग सकता है। अगर मान लो दूसरा कन्विक्शन होता है, दूसरी बार रिपीटेड ऑफेंस होता है, तो उस केस में 5 साल तक की सजा हो सकती है और 5,000 रुपए फाइन भी लगाया जा सकता है। ये सेक्शन 292 है। अगेन उसी प्रकार से सेक्शन 293 भी आपको देखने को मिलेगा। यहां पर भी यही लिखा हुआ है कि अगर कोई भी ऐसा पर्सन है जो बेचता है इस तरह के बुक्स को, किसी भी चीजों को, to any person under the age of 20 years, मतलब कि किसी बच्चे को अगर कोई वो बुक्स बेचे जाते हैं, कुछ भी करते हैं, तो उस केस में उस पर्सन को भी यहां पर पहले कन्विक्शन पर 3 साल तक की सजा हो सकती है, 2000 का जुर्माना लग सकता है। और दूसरे ऑफेंस है उसके बाद जितने भी कन्विक्शन होंगे उसके बाद 7 इयर्स की सजा या फिर पाँच साल, पाँच हजार रुपए फाइन भी लगाया जा सकता है। देखो ये पुराने काफी कानून है, तो इसीलिए आपको जो अमाउंट है ना ये काफी कम दिखता है, इसको अपडेट नहीं किया गया बेसिकली। लेकिन इसके अलावा एक और है सेक्शन 509। यहां पर 509 कहता है कि अगर आपने कोई ऐसे शब्द बोले, कोई ऐसा जेस्चर किया जो कि मुझे अच्छा नहीं लगा, अगर कोई वुमेन है उसको लग सकता है कि आपने इस तरह की टिप्पणी दी है, इस तरह का जेस्चर किया है जो कि सेक्सुअल, जो कि वुमेन के प्राइवेसी का उल्लंघन करता है, उसको वो चीज गलत लगती है, तो उस केस में भी जिसने भी ये हरकत किया है उसको एक साल तक की सजा और साथ ही साथ फाइन भी लगाया जा सकता है। तो ये आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि यहां पर जो अलग अलग सेक्शन है, सेक्शन 292, 293, 509, ये इसी से रिलेटेड आपको देखने को मिलेगा और यही सेक्शंस का अप्लाई किया गया है रणवीर सिंह के खिलाफ, जो उनके ऊपर एफआईआर दर्ज किया गया है। इसके अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है 2000 में, इन द ईयर 2000 में आपको पता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट आया था, तो उसके अंदर है सेक्शन 67A, यहां पर भी इसके वॉयलेशन को लेकर रणवीर सिंह के खिलाफ लगाया गया है। अब इसमें क्या है, बेसिकली यहां पर कहता है कि जो भी मटेरियल है अगर वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में है, क्योंकि यहां पर जितनी चीजों की मैंने बात की वो तो क्या था, पेपर ऑब्जेक्ट फिजिकल के तौर पर था, लेकिन आजकल के डेट में डिजिटल वर्ल्ड में सब कुछ इलेक्ट्रॉनिकली हो रहा है। तो यहां पर अगर ऐसा कोई भी मटेरियल है which contains sexually explicit act या फिर कंडक्ट, तो उस केस में उस पर्सन को पहले कन्विक्शन पर पांच साल तक की सजा, और देखो अब क्योंकि ये नया कानून है इसलिए दस लाख तक का यहां पर जुर्माना है, और सेकंड या उसके ज्यादा अगर ऑफेंस होगा तो उस केस में सेवन ईयर्स की सजा और अगेन टेन लाख रुपीस तक का जुर्माना लगा, लगाया जा सकता है। तो ये सारे वॉयलेशंस का उल्लंघन जो है का आरोप बेसिकली मुंबई पुलिस ने लगाया है। ठीक है, अब क्वेश्चन है कि आगे क्या होगा। देखो एफआईआर दर्ज करना एक अलग होता है, इसका मतलब ये नहीं है कि रणवीर सिंह ने कुछ गलत किया है वैसा, वो तो आगे चलकर अब काफी सारी चीजों के ऊपर डिपेंड करेगा। पुलिस का कहना है कि हम इस मामले में इन्वेस्टिगेट करेंगे और यहाँ पर डेफिनेट सी बात है रणवीर सिंह को मे भी हो सकता है कि बुलाया जा सकता है, उनसे पूछताछ की जा सकती है, उनका रिएक्शन क्या है इसको लेकर वो भी पूछा जा सकता है, लेकिन अभी इमीडिएट तौर पर कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि उनको जाकर कोई अरेस्ट कर लिया जाएगा। एक और चीज किया जा सकता है कि रणवीर सिंह डायरेक्टली कोर्ट जा सकते हैं पहले ही और कह सकते हैं कि उनके खिलाफ ये जो एफआईआर दर्ज किया गया है इसको हटा दिया जाए, क्वैश कर दिया जाए, क्योंकि ये एफआईआर का कोई वजूद नहीं है, ये गलत एफआईआर दर्ज किया गया है। तो ये अल्टीमेटली कोर्ट डिसाइड करेगा। बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से इससे रिलेटेड जो भी कुछ था वो आपको समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए, क्या बता सकते हो freedom of speech and expression आपको पता है हमारे संविधान के अंदर है अंडर आर्टिकल 19, ये किसको दिया गया है? Freedom of speech and expression ये किसको दिया गया है आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की तैयारी दोस्तों अब आसान हो गई है। Use this code Ankit live और सिर्फ 19,000 में ये पूरा कोर्स आप ले लीजिए। जल्द से जल्द सीट को बुक करिए क्योंकि फर्स्ट अगस्त से ये कोर्स स्टार्ट हो रहा है और एडमिशंस भी क्लोज हो जाएंगे फिर आगे चलकर। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।